ओम्प श्रान्ति 10 सक्तम्बर 2026 के मुरली के महवाक्य हैं आज के साकार मुरली का सार मिठे मिठे प्यारे प्यारे शी बाबा ने कहा मिठे बच्चे माया को वश करने का मंत्र है मन मनाभव इसी मंत्र में सब खुवियां समाई हुई है यही मंत्र तुम्हें पवित्र बना देता है प्रश्न मुद्ली का आत्मा की सेफ्टी का नंबर वन साधन कौन सा है? और कैसे? उत्तर याद की यात्रा है सेफ्टी का नंबर वन साधन है क्योंकि इस याद से हैं तुम्हारे क्यारक्टर सुधरते हैं तुम माया पर चीत पा लेते हो, याद से पतित करमेंद्रियां शान्त हो जाती है, याद से ही बोलाता है, ज्यान तलवार में याद का जोहर चाहिए, याद से ही मीठे सतो प्रधान बनेंगे, कोई को भी नारास नहीं करेंगे, इसलिए याद की यात्रा में कमजोर नहीं बनना है, अपने आप से पूछना है कि हम कहां तक याद में रहते हैं, ओम शान्ती, मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रोज रोज साब ठानी जरूर देनी होती है, कौन से? सेफटी फ़स्ट, सेफटी क्या है? याद की यात्रा से तुम बहुत बहुत सेफ रहते हैं, मूल बात ही बच्चों के लिए यह है, बात ने समझाया है, तुम बच्चे जितना याद की यात्रा में तक पर रहेंगे, उतने खुशी भी रहेगे और मैनर्स भी ठीक होंगे, क्योंकि पावन भी बनना है, क्यारेक्टर्स भी सुभारना है, अपने जाँच भी करना है, मेरा क्यारेक्टर किसको दुख देने जैसा तो नहीं है, मुझे कोई देह भी मान तो नहीं आ जाता है, यह अच्छी रिदी अपने जाँच रखने है, बाप बैट बच्चों को पढ़ाते हैं, तुम बच्चे पढ़ते भी हो, तो फिर पढ़ाते भी हो, बेहत का बाप सर्फ पढ़ाते हैं, बाकी तो सर्भ हैंते हिधारे, इसमें सारी दुनिया आ जाती है, एक बाप ही विदे ही है, एक बाप ही ज्यान का सागर है, एक बाप ही नौलेज़ फुल है, गौड इस बवन, बाकी सर्भ देहधारी हैं, चोहे फिर वो देवी देवता ही क्यों ना हो, उनके भी शरीर रूपी मात पिता होते हैं, जिसके शरीर रूपी मात पिता होते हैं, उन्हें भगवान नहीं कह सकते, लेकिन हाँ, मनुश्यों से उच देवी देवता होते हैं, जोकि वो सतियोग में होते हैं, और त्रेता में बाबा कहते हैं, तब भी उनकी अवस्था श्रेश्थी रहती है, लेकिन छोदा कला हो जाते हैं, लेकिन द्वापर से फिर माया राज करती है, और क्या हो जाते हैं, कामचिता पर बैठात मकाली बन, मनुश्यों निम्याने शुरू हो जाती, महाँ देवी देवता नहीं कहेंगे, तो बाबा कहते हैं, तुमको भी विदेही बनना है, वह तुम बच्चों को कहते हैं, कि तुम भी मुझ समान, बाब समान बनो, मैं आया हूँ, तुमको विदेही बनने, पवित्र बनकर ही वहाँ जाएंगे, छीछी को तो साथ ले, नहीं जाएंगे, इसलिए पहले-पहली मंत्र ही यह देते हैं, माया को वश करने का यह मंत्र है, पवित्र होने का यह मंत्र है, इस मंत्र में बहुत खुशियां, खुबियां भरी हुई हैं, इनसे ही पवित्र बनना है, मनुशे से देवता बनना है, जरूर हम ही देवता थे इसलिए बाप कहते हैं अपनी सेफ़ती चाहो मजबूत महावीर बनना चाहो तो यह पुर्शात करो बाप तो शिक्षा देते रहेंगे भल ड्रामा भी कहे कहते रहेंगे ड्रामा अनुसार बिल्कुल ठीक ही चल रहा है फिर आगे के लिए भी समझाते रहेंगे याद की यात्रामा कमजोर नहीं बनना है पाहर रहने वाली बाधेली को भिका हैं जितना याद करती हैं उतना सामने रहने वाले भी याद नहीं करते हैं क्योंकि उनको तड़फन होती है श्री बाबा से मिलने की चुब मिल जाते हैं उन्हों का पेट जैसे की भर जाता है अब देखो बाबा कितना बेड़ी बात कहते हैं जो बाबा के पास नहीं गए जो मधुबन नहीं गए तो उनको इतनी तड़फन रहती है बाबा कहते हैं जो सम्मुख बैठे बच्छों को नहीं होती है लेकिन जो फिर एक बार मिल लेते हैं तो जैसे कि पेट बर गया पेट बर जाता है तो एक तरह से हम ही खुश है क्योंकि अभी हम बाबा से मिलने के लिए दड़वते हैं अभी तक नहीं गए न तो याद जासती आती है जो बहुत याद करते हैं वह उच्पत बासकते हैं देखा जाता है अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी सेंटर संभालन वाले मुख्य भी याद की यात्रा में कमसूर है यह बाबा केते हैं याद का जोहर बहुत अच्छा चाहिए ग्यान तलबार में याद का जोहर ना होने कारण किसको तीर लगता ही नहीं बाबा केते हैं जबी भी मुर्ली सुनाओ या मेरी बातें करो तो बाबा बाबा केते रहो पूरा बाबा केते हैं यदि आपको नहीं है ज्ञान धारना तो बाबा केते हैं फिर सामने वाले को तीर नहीं लगता है पूरा मरती नहीं जीते जी मर जीवा बनना है इस देह से देह की दुनिया से इस कोई कारों की दुनिया से क्या होना है बुद्धी को हटाना दाम सुख धाम में, तो बाबा केते हैं, बच्चे क्या करते हैं, पूरा नहीं मरते हैं, बच्चे कोशिश करते हैं, ज्यान का बाण लगा कर बाप का बनाए, यह बहुत मर्ची बाबनाए, पर उन्तु मरते नहीं, तो ज़रूर ज्यान तलवार में गड़बढ़े, बाबा जानते हैं, ड्रामा बिल्कुल अक्यूरेट चल रहा है, पर अगे के लिए तो समझाते रहेंगे न, हर एक अपनी देल से पोचो, हम कहां तक याद करते हैं, याद से ही बल आएगा, इसलिए कहा जाता है ग्यान तलवार में जोहर चाहिए, ग्यान तो बहुत सहच रीती समझ सकते हैं, जितना जितना याद में रहेंगे, उतना बड़े मीठी बनते जाएंगे, बाबा कहते हैं, तुम सतो प्रधान थे तो बहुत मीठी थे, अब फिर सतो प्रधान बनना है, तुम्हारा स्वभाव भी बहुत मीठा चाहिए, बाबा कहते हैं, कभी रंच नाराज नह ही होना चाहिए ऐसा वातावर ना हो कोई रंज हो कोई ऐसी कोशिश करने चाहिए क्योंकि यह इश्वालिय college सावन करने की service बहुत उच्छी है विश्व विद्यालय तो भारत में बहुत गाय जाते हैं वास्तों में वकष है नहीं विश्व विद्यालय तो एक ही होता है जहां कर बाप पढ़ाते हैं तो बाप आकर सब को मुक्ती जीवन मुक्ती का वर्差 देते हैं बाप चानते हैं सारी दुनिया के जो भी मनुश्य मातर हैं वह सब खत्म होने हैं बाप को बुलाया भी इसलिए यह है कि बाबा के थे स्थापना करो इसलिए बुलाया है ना दाकी तो पूरी दुनिया ही खत्म हो जाने है तो बाबा कहते हैं नई दुनिया की स्थापना करो आकर ऐसे बच्चे फिर बुलाते हैं कि छीची दुनिया का खत्मा और नई दुनिया की स्थापना करो बच्चे भी समझते हैं, बरोबर बाप आया हुआ है, अभी माया का पाम्प कितना है, फॉल ओफ, पाम्पिया का खेल भी दिखाते हैं, बड़े-बड़े मकाना दी बना रहे हैं, यह है पाम्प, सत्यूग में इतने मंजित के मकान बनते नहीं है, यहां बनते हैं, क्योंकि रहने के लिए जमीन कम है, बाबन हैं महावाक्यों में कहा, कि इस संसार को, दुनिया को क्या कहते हैं, जहां जीव आतमाए रहती हैं, वो हमारी दुनिया नहीं होती, असली दुनिया तो میरा कारी दुनिया है, यहां तो सिर्फ आत्माय अपना पाड़ बजाने इस शरीव को ले करके आती हैं तो शरीव में आई तो पाड़ बजाना शुरू करती हैं तो बाबा कहते हैं कि शुरू में छोटा जाड़ होता है सत्यूबी जाड़ बहुत छोटा होता है तो त्रेता सत्यूग तो बाबा कहते हैं, सबसे छोटा सत्यूग होता है, त्रेता में फिर और होते हैं, तो फिर उदर लाख हो हैं, इदर नौ लाख होते हैं, तो फिर बाबा कहते हैं, फिर तो आपर से और और धर्म की स्थापना होती हैं, तो मनश रूपिश रिष्टी ज वाबे ने कर्यों के महावादियों में कहा कि परमधाम खाली होता है, तब पूरी आत्माइ आ जाती हैं, तो रहने को चबह नहीं होती हैं, तो यहां बनते हैं, क्योंकि जुगे कम हैं, विनाश जब होता है, तब सब बड़े-बड़े मकान भी online इनि पर नहीं हैं, जमीन तो जाते, तो पोई जंगलों पे, पानी पे, कैसे कोई खेतों अपने घर बार बनाते हैं, पहले देखो, गाउं से शहर आने में लगता था, जैसे ना जाने कहां जा रहे, अब गाउं शेहर एक जुड़ गये हैं, अपने घर मकान बन गये हैं, कि लगता ही नहीं कि दूसरी तो बाबा क्या कहते हैं, कि यह सब पांप है, सत्योग में इतने मंजिल के मकान बनती नहीं है, यहां बनते हैं, विनाश जब होता है, तब सब बड़ी-बड़ी मकान भी गिर पड़ते हैं, अभी देखी लिया होगा, कि आंदरा में जो आया है, वीचे बाडा में, कैसे सब म इसका मतलब यह नहीं है, कि वही मरेंगे, बाकी दूसरे रह जाएंगे, नहीं, जहां होगा, चाहे समुद्र पर हो, प्रत्वी पर हो, अकाश में, पहारों पर हो, बोड़ रहा हो, सब खत्म हो जाएंगे, यह पुरानी दुनिया है ना, जो भी 84 लाख योनिया हैं, यह लेकिन, मनुशी की योनि कोई जानवरों में जहें नहीं जाती है, तो यह टोटल जितनी भी योनिया हैं, बाबा कहते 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 हैं, बाबा कह अब तुम बच्चे भी देवता बनती हो तो बहुँं परहर अच्छी सतुपधान होती है। यहां भी बड़े आदमी के घर में जाएंगी तो बड़े सफ़ाई आदि रहती है। तुम तु सबसे जास्ती बड़े देवता बनती हो, बड़े आदमीं भी नहीं कहेंगे, तुम बहुत उच उच बड़े देवताएं बनती हो, यह कोई नई बात नहीं है, पांच हजार वर्ष पहले भी तुम यह बने थी, नमबर वार, यह इतना किछड़ा आदी, वहां कु हमको बहुत उच बनाते हैं पढ़ाई में, हमेशा नमबर वार पोजिशन वाले होते हैं, पोजिशन जिनकी पढ़ाई में अच्छे होते हैं, उन्हीं की होती है न, तो कोई गम पढ़ते हैं, कोई जास्ती पढ़ते हैं, अब बच्चे पुर्शात कर रहे हैं, बड़े- बड़ों को मालुम पड़े भारत का प्राचीन राज्योग बिगाया हुआ है, खास विलायत वालों को जास्तिव सुकता होती है, राज्योग सीखने की, भारत वासी तो तमो प्रधान बुध्धी है, वा फिर भी तमो बुध्धी है, इसलिए उनको शुक रहता है, भारत का प्राचीन राज्योग सीखने का, भारत का प्राचीन राज्योग नामी ग्रामी है, जिससे ही भारत स्वर्ग बना था, बहुत थोड़े आते हैं, जो पूरी रीती समझते हैं, स्वर्ग हैवन पास हो गया, सो फिर हो गया, होगा जरूर, जो पास हो गया ना, वो फिर से हो तो हैवेन अथवा प्राडाइस है सबसे वंडरोफ वाड स्वर्ग का कितना नाम बाला है स्वर्ग और नर्क शिवाले और वेशियले बच्चों को अब नमबर बार याद है कि हमको अब शिवाले में जाना है वहाँ जाने के लिए शिवाबा को याद करना है वही पंडा है सबको ले जाने वाला भक्ती को कहा जाता है रात भक्ती को कहा जाता है दिन और रात भक्ती को कहा जाता है रात और ग्यान को दिन यह बेहत की बात है नई चीस और पुराने चीस में बहुत फर्क होता है अब बच्चों की दिल होती है इतने उंचते उंच पढ़ाई, उंचते उंचे मकान में हम पढ़ाएं तो बड़े-बड़े लोग आएंगे, एक-एको बैट समझाना पड़ता है, वास्तों में पढ़ाई वाशिक्षा के लिए एकांत में स्थान होते हैं, ब्रह्मस ज्यानियों के भी अश्रम्स शहर से द नीचे ही रहते हैं, इतने उपर की मंजिल पर नहीं रहते हैं, अभी तो तमो प्रधान होने से शहर में अंदर खुस पड़े हैं, वह ताकत खत्म हो गई है, इस समय सबकी बैटरी खाली है, अब बैटरी को कैसे बरना है, यह बाप के सिवाई कोई भी बैटरी चार्ज करन सके, करंट तो एक ही जगे से आती है, पिर चाहे आप उसे मिक्सी के द्वारा यूज करो, चाहे प्रास के द्वारा, चाहे गैस के द्वारा, चाहे वाशिं मशीन के द्वारा, चाहे फ्रिच के द्वारा, कूलर के द्वारा, एसी के द्वारा, किसी भी प्रकार से उसे लेकिन पावर का एक ही जर्यां है वो है electricity meter और आपउ होता है जहां से पूरे घरों में पावर जाती है तो यही परभारमत्ता परमात्मा का भी कहना है कि पावरफुल सिर्फ मैं हूं सिर्फ बाबा पावरफुल है और तुम से मुझसे ही पावर ले सकते हो तो कनेक्शन डारेक्ट चूड़ना पड़ेगा नहीं तो फिर नहीं आएगी करंठ है ना इंडारेक्ट तो नहीं आएगी तो बाबा केते हैं वह ताकत अभी खत्म हो गई है बैटरी इस समय खाली है अब बैटरी को कैसे भरना है तो बाब के सिवार कोई भी बैटरी चार्ज नहीं कर सकेंगे बच्चों को बैटरी चार्ज करने से ही ताकत आती है उसके लिए मोग्य है याद उसमें ही माया की विगन पड़ते हैं कोई तो सरजन के आगे सच बतलाते हैं कोई छुपा लेते अंदर में जो खामिया है वह दो बाप को बतलाने पड़े इस जण्म में जो बाप की है वह विनाशी सच्जन के आगे वरनन करना चाहिए नहीं तो वह दिल अंदर खाता रहीगा सुनाने के बाद फिर खाएगा नहीं अंदर रख लेना यह भी नुकसान का रख है जो सच्चे सच्चे बच्चे बनते हैं वह सब बाप को बतला देते हैं इस जन्म में यह बाप किये हैं, दिन प्रती दिन बाप सूर देते रहते हैं, यह तुम्हारा अंतिम जन्म है, तमो प्रधान से बाप तो जरूर होते हैं, बाप कहते हैं, मैं बहुत जन्म के अंत में जो नमबर वन पतित बना है, सबसे जास्ती जन्म सबसे पहले पति वही बनेगा जिसने सबसे पहले क्या लिया है जन्म तो प्रिंस जो राजकुमार है कृष्ण उसके 84 जन्म हुए तो वही लक्ष्मि नारायन बाबा के दिना नारायन बनने में क्या है एक सीड़ी चड़ना लिफ्ट कराते ना बाबा संगमूत लेकिन ब्रह्मा सो विष्णू सो ब्रह्मा तो विष्णू से ब्रह्मा बनने में कितने जन्म लेने पड़ते हैं चोरासी वो विष्णू बनने में एक जन्म तो बाबा यही कहते हैं ब्रह्मा की र ब्रह्मा का दिन तो बाबा केती हैं उस तरह से मैं जो सबसे पहले जन्म उसी के नंबर वन बही पतित बना है तो उसमें ही प्रवेश करता हूं क्योंकि उनको ही फिर नंबर वन में जाना है बहुत महनत करनी पड़ती है इस जन्म में पाप हुए तो है कईों को पता ही नहीं पड़ता है कि हम यह कर रहे हैं सच नहीं बतलाते हैं कोई कोई सच बतला देते हैं बापने समझाया है बच्चे तुम्हारी कर्मींद्रियां शान्त तब होती हैं जब करमाती तवस्था बतती है जैसे वनशे बूढ़े होते हैं तो कर्मा कर्मींद्रियां और जोमेटिकरी शान्त हो जाती हैं इसमें तो छोटे बन में ही सब शान्त हो जाना चाहिए यूग बल में अच्छी तर है रहे तो इन सब बातों की इंड हो जाए वहाँ कोई ऐसी गंदी बीमारी किछिड़ पट्टी आदी कुछ नहीं होता है वहाँ देखो कोई भी किसी भी प्रकार का विकार नहीं तो शरीर की विश्यती नहीं होती है शरीर की श्यती कब होती है जब आत्मा में विकार आते हैं आत्मा में विकार आया देह भान आया काम का भूताया, क्रोध का भूताया, लोग का, मुह का, तो ये क्या है दोश ग्राना कितने कुछ भूत है तो उससे नुक्सान तो होगा, तो बापा केते हैं, यहाँ देखो कितना गंदी मिमारी की चुपट्टियादी कुछ नहीं होता है वहाँ पे, तो मनुश बड़े अच्छ तो अनेक प्रकार की गंदीगी की बिमारीया आदी हैं, सत्योग में यह कुछ होती नहीं, बात मत पूछो नाम ही कितना फॉस्ट प्लास स्वर्ग नई दुनिया, बड़ी सफाई रहती हैं, बाप समझाते हैं इस पुर्षोतम संगम युपर ही तुम यह सब बातें सुनते हो, कल नहीं सुनते थे, कलमरत्यू लोग की मालिक थे, आज अमर लोग की मालिक बनते हो, निश्चल हो जा कलमरत्यू लोग में थे, आज इस संगम युपराने से, अमर लोग में जाने के लिए तुम तुर्षांत कर रहे हो, पढ़ाने वाला भी अब मिला हैं, जो अच्छे रेती पढ़ते हैं तो पैसा आदी भी अच्छा कमाते हैं, बलिहारी पढ़ाई की कहेंगे, यह भी ऐसे इस बढ़ाई से तुम बहुत उच पत पाते हो, अब ही तुम रोशनी में हो, यह भी सिवाय तुम बच्छों के और कोई को मालूम नहीं है, तुम भी फिर घड़ी-घड़ी भोल जाते हो, पुरानी दुनिया में चले जाते हो, भूलना माना पुरानी दुनिया में चले ज अभी तुम संगम योगी ब्रामनों को मालूम है कि हम कल्योग में नहीं हैं वैसा देव याद रखना है हम नई रिश्व के मालिक बन रहे हैं और उस मालिक बनने के लिए तो पढ़ाई करनी पड़ेगी तो वो अभी हैं बढ़ाई कर रहे हैं बाप हमको पढ़ाते ही हैं नई दुनिया में जाने के लिए यह है शुद्ध अहंकार वह है शुद्ध अहंकार तुम बच्चों को तो कभी अशुद्ध खयालात भी नहीं आने चाहिए पुछात करते करते आखरीन पिछाडी में रेजल्ट निकलेगी बाप समझाते हैं इस समय तक सब पुछाती हैं इम्तहान जब होता है तो नमबर बार पास्व हो फिर ट्रांस्फर हो जाते हैं तुम्हारी है बेहत की पढ़ाई जिसको सिर्फ तुम ही जानते हो तुम कितना समझते हो नए नए आदेज रहते हैं बेहत के बाप से वर्षा पने के लिए भल दूर रहते हैं, फिर भी सुनते सुनते नश्रे गुद्धी हो जाते हैं, ऐसे बाबा के सम्मुख भी जाना चाहिए, जिस बाप ने बच्चों को पढ़ाया है, ऐसे बाप से सम्मुख तो जरूर मिलना चाहिए, समझ कर ही यहां आते हैं, कोई न कोई समझे हुए हैं, तो भी यहां आने से समझ जाते हैं, बाप कहते हैं, दिल में कोई भी बात हो, समझ में नहीं आती हो, तो मत पूछो, बाप तो चुपक है ना, जिसके तकदीर में हैं, वो अच्छी रीती पकड़ सकते हैं, तकदीर में भगवान, उनका नाम क्या है? श्रीबाबा ही आँगो सवर्ग की बादशाही देते हैं, फिर कौन diagnosis पढ़ाया छिए हैं, तुम कहेंगे हम को श्रीबाबा बढ़ाते हैं, जिससे कि जन्मों की बादशाही मिलती है, ऐसे ऐसे समझाते समझाते ले जाते हैं कोई तो पूरा ना समझने कारा इतनी सर्विस नहीं कर सकते हैं बंधन की जन्जीरों में जगड़े रहते हैं शुरू में तो तुम कैसे अपने को जन्जीरों से चुड़ा कर है जैसे कोई मस्ताने होते हैं यह भी ड्रामा में पाड़ था जो कशिश हुई ड्रामा में भटी बनने थी जीती जी मारी फिर माया की तरफ कोई-कोई चले गए युद्ध तो होती है ना माया देखती है इतनी इसने बड़ी हिम्मत कही अब वो हम भी छोग कर सकते हैं कि पक्के है वह नहीं बच् कितने संभाल होती है सब कुछ सिखलाती थी तुम बच्चे हल्वमाती देखते हूं लेकिन सिर्फ छित्र देखने से भी समझ ना सके कोई बैट समझाए कि क्या-क्या होता था कैसे भटी में पड़े थे फिर कोई कैसे निकले कोई कैसे जैसे रुपे चपते हैं तो भी पूज़ा समझते हैं समझते हमे कैसे हो सकता है माय रावाडितं बना देते हैं शीवाबा की पूज़ा भी करते हैं फिर कह देते सर्व बयाबी, शीवाबा कहते हो, फिर सर्व बयाबी कैसे हो, पूजा करते हैं, लिंको शीव कहते हैं, ऐसे थोड़े ही कहते हैं, कि इसमें शीवाइठा है, अब पुथर ठिकर वित्तर में भगवान को कहना, तो क्या सब भगवान ही भगवान है, भगवान अ दारना के लिए मुख्य सार मेला बाबा ने कहा ऐसा मेठा वात वरण बनाना है जिसमें कूल भी नाराज ना हो बाप समान विदेही बनने का प्रशात करना है याद के बुल से अपना स्वभाव मीठा और कर्मीत्रियां शान्त करने है दूसरा सदा इसी नशे में रहना है कि अभी हम संगम यूगी हैं कल यूगी नहीं बाप हमें नए विश्व का मालिक बनाने के लिए आगे बनाने के लिए पढ़ा रही है शुद्ध भयालात समात कर देनी हैं सो अपन में भी क्या हो बाबा क्या कहते है शुद्ध होना चाहीए वर्दान आकाल तक्त और दिल तक्त पर बैठ सदा श्रेष्च कर्म करने वाली कर्म यूगी भव इस समय आप सभी बच्चों को दो तक्त मिलते हैं एक अकाल तक्त दूसरा दिल तख्त लेकि तख्त पुरप ही बढ़ता है जिसका राजी होता है जब अकाल तख्त नशीन है तो स्वराज अदिकारी है और बाप के दिल तख्त नशीन है तो बाप के वर्सी के अदिकारी है जिसमें राजी भागे सब आ जाता है कर्मियों की अर्था था दोनों तख्त ऐसे प्रक्तिनशीन आत्मा का कर्म शेष्ट होता है क्योंकि सब कर्मेंद्रियां लौ और और रहती है। स्लोगन है जो सदा स्वामान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुर्वान और महान है।